आज हम दिखाएंगे चार विड़ा प्लांट का समर केयर वैसे तो यह बहुत ही नक्रे वाले प्लांट है देखिए हमने इसे पिछले सार लर्सरी से नाये थे करीब डिसंबर के वक्त तब ज्यादा फूल खिलते थे अब यह समर है इसलिए एक फूल खिला है फिर भी हड़ा जाहिए इनमें कलिया भी आई है जैसень अब देख सकते यह देखिए यह और सारे हैए और सब्सक्राब्रन का इसे का नियम है वो है कि इसका क्राउन ऊपर रहना चाहिए जैसा कि यह देख सकते इसका क्राउन और प्थैना है यह उपर है क्योंगी जाबड ऐस cookie 원 आते हैं यह सब क्राउन से ही उठते हैं जैसे कि यह वाला कवी हैं देखिए क्राउन से ही उठते हैं इसलिए हर पेर का जैसे ब्रांचेस यहां से बतलब आते हैं पर इसके क्राउन से आते हैं इसलिए क्राउन इसका मिट्टी के ऊपर होना चाहिए और इसको liquid fertilizer देना ही सबसे जाधा अच्छा होगा क्योंकि ड्राइल फर्टेलाइजर है अगर आप देते रहेंगे तो gradually एक दिन ये फूरा crown भर जायर गा पर इसलिए इसका liquid fertilizer ही अच्छा है और इसके इसका जो सॉयल होना चाहिए वह बहुत वेल ड्रेंज होना चाहिए वरना इसका जो जड़े हैं अच्छे से फैलाएंगे नहीं इसमें इसको समर में सिर्फ सुबह के दूप चाहिए होती है फिर बाद में 11 बचे के बाद में इसको शेड में रख सकते हैं कि यह देखिए और एक कली आयी है जासर के अब देख से पर यह देखिए बहुत सब्सक्राइब देखिए इसमें इसमें यह तक यह नहीं दिख रहा है देखिए इसमें ग्रीन है बहुत सरे कली हैं अगर आपके जड़व प्लांट के पत्ति सूपने लगे तो उसे आप काट दीजिए हर रोज इसका ख्यार रखना पता है जो भी पत्त सुखा हुआ मिलेगा आपको वो काट देना पड़ेगा इसमें फांजिसाइड दे सकते हैं वो पानी में डाइलूट करके स्प्रेय से हर हकते में एक बार जरूर दे आप इस बात का इंतजार ना करें कि क कुछ इंफेक्शन हो गया तो बचाना बहुत मुश्किल होता है जैसे यह बहुत ही खुबसूरत है देखिए यह मेरा हाइब्रीड है दो तारिके का जर्बिरा मिलता है एक देसी और एक हाइब्रीड यह हाइब्रीड जरूर है पर गर्मी है इसलिए थोड़ा सा छोटे फ दिया है यह प्लांट मैं जब नर्सरी से लाई थी तो इसका इसको दो सो रुपे में हमने एक पर्चेस किया था देखिए आप इसे ऑनलाइन भी ओर्डर कर सकते हैं कभी भी इसे छोटे पॉट में ना डाले इसको हमेशा छोटा पॉट ही अच्छा लगता है जार्बरे के लिए छोटा पॉट ही ठीक होता है देखिए ओके थैंक यू फ्रेंज अगर आपको कोई सवाल करना है तो आप कॉमेंट शिक्षन में कॉमेंट कर सकते हैं थैंक यू